Reasoning स्पेशल में आपका स्वागत है। जैसा कि मैंने आपको पहले भी वीडियोस में कहा है, हम डेली आपको Aptitude या Reasoning के क्वेश्चंस लेके आएंगे। तो आज हम आपको फिर से पांच क्वेश्चंस लेके आए हैं जो प्रीवियस जितने भी exams हुए हैं रिसेंटली, चाहे वो SSC हो या State के exams हों या पीएसयूज हों, उन exams के अंदर से हम आपको वो कंसेप्ट पिक कर रहे हैं। आज का जो टॉपिक हम Reasoning में लेके आए हैं मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में, वो बेसिकली सीरीज़ है। सीरीज़ जो होती हैं वो दो तरह की पॉपुलर होती हैं, एक होता है Number Series, एक होता है आपका Alphabetical Series, और एक उसके कॉम्बिनेशन बन जाते हैं बहुत सारे। तो जो भी दो तीन क्वेश्चन हम आपको लेके आए हैं वैरायटी में और बाकी दो उसके नॉर्मल क्वेश्चन हैं, तो पांच क्वेश्चन आपको हम टोटल डिस्कस करेंगे जो प्रीवियस exams में आए हैं। कंसेप्ट मोर और लेस सबको पता है, तो मैं क्वेश्चंस के साथ ही कुछ आपको और आइडियाज़ दूंगा। तो आइए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। पहला क्वेश्चन है कि Y के बाद V आया, V के बाद R आया, R के बाद M आया, तो M के बाद क्या? यहाँ पर जो हम जनरली सबसे कहते हैं कि जितने भी अल्फ़ाबेट्स होते हैं, सीरीज़ होती हैं, उनको आपको नंबरिंग थोड़ा सा पहले से लिख लोगे एग्जाम के अंदर या फिर याद रखोगे तो बेटर रहेगा। जैसे कि A अगर वन है तो B अगर टू है, C अगर थ्री है, D अगर फोर है और Z अगर ट्वेंटी सिक्स है, तो इनकी एक तरीके से आपने नंबरिंग कर दी है। और आप क्वेश्चन में देख सकते हैं कि Y के बाद अगर V आया, V के बाद R आया, R के बाद M आया, तो इसमें किस तरीके से हम सॉल्यूशंस निकालेंगे इसके बारे में हम बात करते हैं। तो आइए चेक करते हैं इसका आंसर कैसे आएगा। तो आप देख सकते हो कि अगर इसके अंदर Y के Y अगर आप नंबर देखते हो तो वो पच्चीस है, तो पच्चीस के बाद नेक्स्ट उसका जो नंबर V है वो बाईस है, बाईस के बाद जो R है वो अठारह है, और अठारह के बाद अगर M आपका तेरह है, तो इनका जो ट्रेंड बन रहा है वो क्या बन रहा है इसके बारे में ज़रा आप एक क्विकली देखते हैं इसका ओवरव्यू कि यहाँ पर हमारा माइनस थ्री हो रहा था, तो यहाँ पर हमारा माइनस फोर हो रहा था, तो इसके बाद हमारा अगर माइनस फाइव हो रहा है तो नेचुरली अब माइनस सिक्स करना पड़ेगा। तेरह के बाद अगर आप छः कम करोगे तो उसका आंसर आएगा सात, और सात का जो नंबर हमारे पास है वो है जी, तो हमारा आंसर जो होगा वो जी करेक्ट होगा, जो कि हमारा ऑप्शन बी था। So let us take the next question. Question is question number two. Consider the following matrix. एक नया तरह का सवाल है जहाँ पर आपको एक मैट्रिक्स दिया हुआ है three eight ten two question mark की जो आपको निकालना है और वन और six fifty six ninety two twenty zero. ये डिफरेंट टाइप का क्वेश्चन है, थोड़ा सा दिमाग लगाना। आपको मैं इसके लिए एक मिनट दूंगा सोचने के लिए, आप वीडियो चाहो तो पॉज कर लेना, टाइम लगाओ और उसके बाद हम इसका डिस्कशन करेंगे। बड़ा ही नया टाइप का एक ट्रेंड जो मैंने रिसेंटली अभी exams के अंदर देखा है। ओवर टू you, time है आपके पास सिर्फ एक मिनट, वीडियो पॉज कर सकते हो, ट्राई मारो और उसके बाद बात करते हैं।
सो आइए स्टार्ट करते हैं, इसका सॉल्यूशन क्या है। तो आप देख सकते हो ये ट्रेंड जो बना है ये बहुत ही इंटरेस्टिंग ट्रेंड है कि अगर आप इनको जो नंबर्स हैं, मैट्रिक्स है, वो कभी भी आपका रो वाइज कॉलम वाइज कुछ भी हो सकता है। तो यहाँ पर आप देख सकते हो थ्री और सिक्स को अगर आप ऐड करते हो तो ये नाइन आता है, और फिर एट प्लस फिफ्टी सिक्स करते हो तो ये बेसिकली सिक्सटी फोर आता है। तो कुछ ट्रेंड यहाँ पर जो बन रहा है, आप देखोगे ये नाइन नाइन्टी प्लस टू करते हो तो आपको हंड्रेड आता है। और ये सारे के सारे जो नंबर्स हैं वो बेसिकली स्क्वायर्स हैं। थ्री स्क्वायर, ये आपका एट स्क्वायर बन रहा है, ये आपका टेन स्क्वायर बन रहा है। चाहे आप टू प्लस टू भी करते हो तो ये टू स्क्वायर होता है, और वन प्लस ज़ीरो भी करते हो तो वन स्क्वायर वन होता है। तो नेचुरली आपको यहाँ पर नियरेस्ट नंबर ऐसा ऐड करना है बीस के ऊपर, जो ऐड करने के बाद परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। तो चार स्क्वायर सोलह होता है, सोलह के बाद जो नेक्स्ट परफेक्ट स्क्वायर आता है बीस की रेंज में वो पाँच स्क्वायर होता है, पच्चीस। पच्चीस का मतलब इन दोनों का सम पच्चीस होना चाहिए, तो यहाँ फाइव आना चाहिए, और इसीलिए फाइव स्क्वायर बन जाएगा। और इसके हिसाब से अगर इस ट्रेंड को हम फॉलो करते हैं तो मिसिंग नंबर जो होगा वो फाइव होगा। तो आइए अब क्वेश्चन टू के बाद स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री। इसमें एक अलग नया ट्रेंड है जहाँ पर आपको विच आर द फॉलोइंग जो टर्म्स हैं follow the trend on the given list. ये लिस्ट में आप देख सकते हो, आप triple zero X double zero X double zero X double zero X zero या एक्सो एक्सो बोल सकते हो, जो आप बोलना चाहें। तो इस ट्रेंड के अंदर आपको निकालना है कि अगर ये ट्रेंड कंटिन्यू होता है तो इसका नेक्स्ट ऑप्शन क्या होगा। और ये बहुत ही इंटरेस्टिंग सा क्वेश्चन है जो आप फॉलो कर सकते हो। तो आप अगर मैं आपको ट्रेंड शेयर करना चाहूँ, बिकॉज काफ़ी लोग थोड़ा नए हैं तो शायद ना उसको संभाल पाएँ, और जो लोग करना चाहते हैं वो प्लीज़ इस वीडियो को पॉज कर लो और ट्राई करो। और जो लोग अभी उस ट्रेंड को नहीं पकड़ पाए हैं तो एक थोड़ा सा ट्रेंड आप चेक करो कि यहाँ पर तीन ज़ीरो आ रहे थे और ओ मानो आप उसको, ओ के बाद एक्स आता था, अब यहाँ दो ओ आ रहे हैं और एक्स आ रहा है, और आप देख सकते हो दो एक्स के बीच में डबल ज़ीरो या ओ है, हर जगह पर दो एक्स के बीच में डबल ज़ीरो आ रहे हैं। तो एक तो ये ट्रेंड है कि डबल ज़ीरो ऑलवेज रहेगा, पहली बात। दूसरा, एक्स जो है वो शिफ्ट हो रहा है, पहले तीन थे फिर दो हैं फिर एक है, एक के बाद आप देख सकते हो ज़ीरो हो गया, ज़ीरो के बाद फिर से ये पूरी साइकिल घूमनी शुरू हुई है। तो अगर आप इस ट्रेंड को फॉलो करते हो तो आपको मालूम पड़ेगा कि both X are shifting towards left. तो उसके बाद जो इसके हिसाब से जो नेक्स्ट ट्रेंड आपको देख सकते हो जो आने वाला है, वो ट्रेंड जो आप देखोगे कि यहाँ पर दो हैं और दो के बाद अब कौन कितने ओ आएंगे, अगर एक्स इधर शिफ्ट करता है तो एक आएगा, और उसके हिसाब से जो ट्रेंड आप देखोगे तो बी आपका आंसर होगा। आइए अब स्टार्ट करते हैं question number four. It says the in the following question select the missing number from the given alternatives. Number आपको दिए हुए हैं one thirty two, four seventy five, nine eighty seven, one seven one six and two seven one six. तो इसके बाद वाला नंबर क्या होगा? कुछ लोग थोड़ा यहाँ फंस सकते हैं, तो प्लीज़ आप वीडियो पॉज करो और ट्राई करो एक मिनट के लिए, और उसके बाद स्टार्ट करते हैं।
आइए देखते हैं इसका सोल्यूशन क्या है। एक बहुत कॉमन सेंस था कि अब देखो ये बहुत ही ज़बरदस्त ट्रेंड था, ये इजी क्वेश्चन नहीं था, it is one of the toughest one जो मैंने अभी रिसेंटली देखा, जो लोग इसको पिक नहीं कर पाए हैं इस क्वेश्चन के अंदर कि 132 और 475। तो आप देखोगे 132 के बाद 475 का जो डिफरेंस था वो बेसिकली 343 था, और 343 जो डिफरेंस होता है वो 7 क्यूब होता है। तो बेसिकली जो डिफरेंसेस हैं वो कोई नॉर्मल नंबर नहीं है, क्यूब्स के डिफरेंसेस आए हैं। इसीलिए इस ट्रेंड को हम आगे लेकर देखते हैं कि जो 132 के बाद नेक्स्ट नंबर था वो हमारा आया था, आप देख सकते हो 475। 475 के बाद नेक्स्ट नंबर पूछा गया था 987, और 987 के बाद नेक्स्ट नंबर दिया गया था 1716। इन नंबर्स में एक कॉमन ट्रेंड था जिसको हम आप देख सकते हैं कि ये ट्रेंड जो डिफरेंस था ये बेसिकली 343 था, तो ये 7 क्यूब था। इसके बीच में जो डिफरेंस था वो बेसिकली आप 512 देख सकते हो, तो ये 8 क्यूब था, और इसके बीच में जो डिफरेंस था वो 729 का था, तो ये 9 क्यूब का था। तो जो एवरी नंबर जो नेक्स्ट वाले आ रहे हैं वो बेसिकली क्यूब्स के ट्रेंड हैं। 7 के बाद 8 आया, 8 के बाद 9, 9 के बाद 10, तो 2716 के बाद जो नेक्स्ट नंबर आएगा उसमें 10 के बाद 11 क्यूब जो होता है 1331, 1331 जब आप ऐड करोगे तो आपका आंसर बनेगा 4047। Let's start with last question, question number 5। आज काफ़ी मेहनत हो गया है, तो जल्दी से इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। In a particular way of coding, the word central is known as A B C D E F G. Planetarium is known as H G F C B D F E I J K. इसी ट्रेंड में एक अगर लैंटर्न को बोलना है तो क्या होगा, ये नया तरह का एक अल्फ़ाबेटिकल कोडिंग था जिसको I would like to draw your attention कि ये ट्रेंड चल रहा है तो इसको पिक कर लो। तो आइए इसका नंबर देखते हैं कि आप देखोगे कि यहाँ पर सेंट्रल जो दिया हुआ था उसको A B C D E F G बोला हुआ है, और प्लानिटोरियम के जो ट्रेंड था उसको ये सब बोला हुआ है। और यहाँ पर कोई ट्रेंड नहीं है कि आप ए सी या बी ई वगैरह में ट्रेंड दिखाओ। ये बेसिकली हर एक नंबर का एक नया आइडेंटिकल कोडिंग कर दिया गया है। तो इसी क्वेश्चन में अगर आपको लैंटर्न चेक करना है तो आप देख सकते हो जो एल यहाँ पर है वो बेसिकली एल का जो कोडिंग है वो जी है। इन दोनों नंबर से जो आप देख सकते हो इन दोनों की जो कोडिंग है इसी से आपको नए वाले नंबर्स को पीस को पिक करना है। तो अगर यहाँ पर ए का मतलब एफ है तो यहाँ पर भी ए का मतलब एफ है, इसका मतलब जो ए आएगा लैंटर्न में तो वो एफ आएगा। इस तरीके से आपको ट्रेंड को पिक करना है और सॉल्व करने के बाद आपको मालूम पड़ेगा कि option B is the right match. इसी के साथ आज का जो नंबर और Alphabetical Series के 5 क्वेश्चंस का जो एपिसोड है वो हम फिनिश करेंगे। आने वाले टाइम पर ऐसे ही हम बहुत सारे क्वेश्चन जो टफ क्वेश्चंस भी थे जो रिसेंट exams में हुए हैं उससे आपको आइडिया लगता है कि ट्रेंड क्या है। साथ में जो आप लोग सब लोग कोई कंसेप्ट्स को रिवाइज कर रहे हो उनका भी ये आइडियल टेस्ट होता है। अगर आप ये 10 मिनट डेली यूट्यूब का पर आप made easy prime चैनल पर दोगे तो आपके बहुत सारे कंसेप्ट्स टेस्ट भी होंगे और आप उनको कंसोलिडेट भी कर पाओगे। इसी के साथ आज का एडिशन एंड करते हैं। Thank you, bye bye, all the best.